हेलो एवरीवन, सभी को मेरा राम राम। आइए बनाते हैं dahi bade, वो भी एक हेल्दी वे में, आधे चम्मच से भी कम घी से, बिना तले और एकदम हेल्दी। अगर आप dieting कर रहे हैं, अगर आपको डायबिटीज़ है तो ये dahi bada आपके लिए परफेक्ट होने वाला है। आपको एक cup मूंग की दाल भिगा के रख देनी है दो से चार घंटे। उसके बाद उसे ब्लेंडर जार में डालकर अच्छे से पीस लेना है। फिर इसमें थोड़ा सा नमक डाल दीजिए, एक चौथाई चम्मच eno डाल दीजिए, ऊपर से थोड़ा पानी डालिए और इन सभी चीज़ों को डालने के बाद एक ही डायरेक्शन में हमें इसे मिलाना है, जिससे कि इसके एयर बबल्स निकल ना जाए। फिर हमें गैस पे अपे पैन को चढ़ा देना है और आधा चम्मच से भी कम घी को ब्रश करते हुए सारे ही इसके सेक्शंस को अच्छे से घी से हम ग्रीस कर लेंगे। फिर इन्हीं सारे सेक्शंस में हमें दाल की फिलिंग कर देनी है गोल गोल से शेप देते हुए। आपको ज़्यादा दाल में पानी नहीं मिलाना है, ज़्यादा पानी हो जाएगा तो इस तरीके से गोल शेप नहीं बनेगा। इस तरीके से आप अलटते पलटते इसे अच्छे से करारे सेंक लीजिए। एक अगर आपको और घी लगाना है तो आप आधा चम्मच और भी घी ऊपर से ग्रीस कर सकते हैं। अब हम इसे साइड में रख लेंगे पकने के बाद। अब ध्यान रहे कि आपको को आपको अच्छे से पकाना है। फिर हम इसे गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए सोक करने के लिए रख देंगे अलटते पलटते हुए, जिससे कि अच्छे से अंदर तक स्पॉन्ज स्पॉन्जी हो जाए। अब हम इसे एक प्लेट में थोड़ा सा पानी इसका स्क्वीज़ करते हुए निकालते हुए रख देंगे। फिर हम इनमें थोड़ा सा फेंटा हुआ घर का ही फ्रेश दही डालेंगे और घर की ही बनाई हुई गुड़ और इमली की चटनी डालेंगे। तो हमने हेल्दी वे बोला है तो गुड़ और इमली की ही चटनी का यूज़ करना है आपको। फिर हमने इसमें धनिया और मिर्च की हरी चटनी डाली है। थोड़े से हम इसमें अनार के दाने से इसको सजाएंगे और थोड़ा सा हम इसमें chaat masala, थोड़ी कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ा सा इसमें काला नमक बहुत अच्छा टेस्ट देगा, वो ज़रूर डालिएगा। अब हम इसमें थोड़ी सी हरी धनिया के साथ इसको सर्व करेंगे। ये बहुत ही अच्छा खाने में और बहुत हेल्दी होने वाला है। तब तक के लिए बाय बाय।